मैं इंडिया अंतार्क्रिक बिल 2022 के प्रक्ष में बोलने के लिए खड़ा हुआ हूँ सर अंतार्क्रिका एज ए हिस्टी ओफ फॉर्टी यर्ड के भी स्वताब्दी के प्रारम में अनेक एक्ष्प्लोर्र ने समुद्री यात्रा की लेकिने कोई सफल नहीं हुआ अगरे 15 दिसंबर 1911 को रोनेल्ड एमेटसेंस ने पहली बार साउथ पोल उंचा और जिंदा वहां से लॉट कर आया अगर साउथ पोल के अगर आइस मिल्ट करने लग जाए तो पैसिफिक और इंडियन ओसन के बहुत सारे जो आइलेंड है वो खत्रे में पड़ जाएंगा और साथी महदे यह फिफ्ट लार्जस कॉंटिनेंट ओन एर्थ विद जोग्रिफिकल एरिया फॉर्टीन मिलियन स् और वहां मुश्किल से हजार जेड़ हजार लोगों की आबादी है और वो जो 40 रिसर्च स्टेशन से हैं और वही पर वो लोग सालों बर काम करते हैं और जैसा पताए कि भारत के भी दो स्टेशन हैं मैत्री और भारती और टूरिस्ट की भी संख्या जो है जहां 2015 में 36,000 ती उबढ़ का 73,000 वहां पर संख्या हो गई है इस बिल के पास होने के बाद मेराइन फिशिंग करने का जो काम है जिसमें तक भारत शामिल नहीं हुआ है भारत को शामिल होने का उसके अंदर मौका मिलेगा और स्टी महदे भारत सरकार इंस्पेक्शन टीम का गठन कर सकती है इस बिल में इंस्पेक्शन का प्रावधान ह अगर कुछ प्रावधानों का उलंगन करता है तो उसके लिए पेनल्टी का प्रावधान है और अंटार्टिका फंड के गठन करने का भी इसमें प्रावधान किया गया है और साथ अगर कोई प्रोविजन्स का उलंगन करता है तो डेजिगिनेटेड को उनको याधिकार दिया गया है ति वो उस पर कारवाई कर सके तो समती मोहद है मैं इस बिल का समर्थन करता हूं और सदन से भी आगरा करता हूं कि सर्व समत्ति से इस बिल को पारित